प्यारे विद्यार्टी वक्षाट विसे समाजे विग्यान 11 अगस्त का ग्रेकार आपके शामने लेके आचुके हैं तो चले सुरुआत करेंगे पहले परस्टे पहला परस्टे है भारती शंसत के दोनों शदनों का नाम बताईए तो इसका उत्तर नोट करेंगे पहला सदन हो होती है लोक शबह में 543 शदश्य निर्वाचित होते हैं तीसरा प्रशन है राज शबह में कितने निर्वाचित और कितने मनोनित शदश्य होते हैं इसका एंसर बताईए तो इस प्रशन का उत्तर हो जाएगा राज शबह में 233 निर्वाचित शदश्य होते हैं और 12 शदस राष्टपति की और शेव मनूनित किये जाते हैं ठीक है चौथा प्रश्णोट करेंगे गटवंदन सरकार किसे कहते हैं तो गटवंदन सरकार एक शंसदे सरकार की कैविनिट होती है जिसमें कई राजनेतिक दलों का सहयूप करते हैं जिसमें गटवंदन के वीतर किसी भी ए बेपक्ष किसको कहा जाएगा उसकी क्या बहुमिका होगी तो चले इस प्रश्ण का आप लोगों को नोट करना है जो दल सरकार में सामिल नहीं होंगे उन दलों में लोक्षभा शांसत मिल करके बेपक्ष कहलाएंगे बिपक्षी दल सरकार की नेतियों और कारकमों की कम्यों को जनता के शामने लाते हैं और उनकी नेतियों के जन समर्थन जुटाते हैं उनकी नेतियों के लिखा करते हैं जन समर्थन जुटाते हैं इस तरह से आज का ग्रेकारी कम्प्रीट होता है उम्मिद कर तो आपको वीडियो प्रशंद आएगा अगर पहली वारा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को प्रस कर लिजेगा अगर आपको इस वीडियो में कोई दिक्कत आ रहे तो कमेंट करके जरूर बताइएगा फिर मिलेंगे नए ग्रेकार के वीडियो के साथ जय हिंद जय भारत रही है इंडिया की नंबर वन डेली ऑनलाइन वीडियो क्लासेज वो भी इंग्लिश और हिंदी मीडियम में जहां पूरा कोर्स पढ़ाया जा रहा है तो आज ही जाकर इन कोर्सेज का हिसा बनिए और डाउटन टैप इंस्टॉल कीजिए